Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू एसएसटी यानी कि सामाजिक अध्ययन के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों भारतीय इतिहास के जो जो टॉपिक सिलेबस में दे रखे थे उन सभी टॉपिकों के अपन क्रम वाइज अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो पढ़ते हुए चल रहे हैं। दोस्तों आज अपनी सातवें नंबर की क्लास है। अगर आपने पिछली जो छह क्लासें हैं वो नहीं देखी है तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा रीट एसएसटी भारतीय इतिहास प्रश्नोत्तरी के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिलेगा। तो आप वहाँ जाकर पिछली जो छह क्लासें हैं वो जरूर देखें, सिलेबस के अनुसार अपन चल रहे हैं। दोस्तों आज अपना टॉपिक है भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति। भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति से संबंधित आज मैं आपको टॉप अति महत्वपूर्ण प्रश्न है वो बताने वाला हूं और 2024 के नवीनतम पाठ्यक्रम पर यह आधारित है। दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी सातवें नंबर की क्लास भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति से संबंधित। देखिए पहला प्रश्न है,
सर्वोच्चता की नीति के तहत लॉर्ड हेस्टिंग्स द्वारा किसी भारतीय देशी रियासत पर कब्जा करने के दौरान कहाँ की रानी ने अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाए थे? बताइए मित्रों, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। सर्वोच्चता की नीति के तहत लॉर्ड हेस्टिंग्स द्वारा किसी भारतीय देशी रियासत पर कब्जा करने के दौरान कहाँ की रानी ने अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाए थे? बताइए। रीट लेवल टू 2012 के अंदर ये प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कित्तूर की रानी चेन्नम्मा ने। कित्तूर की रानी चेन्नम्मा ने अंग्रेजों के खिलाफ हथियार उठाए थे। तो अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल बादशाह था। भारत का अंतिम अंतिम शक्तिशाली मुगल बादशाह कौन सा था? तो वो था दोस्तों औरंगजेब। तो इसका राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, सर्वप्रथम भारत आने वाली पश्चिमी ताकत थी। सर्वप्रथम भारत आने वाली पश्चिमी ताकत थी तो वो कौन सी थी? वो थी दोस्तों पुर्तगाली। तो अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पुर्तगाली। नेक्स्ट आगे देखिए बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो दोस्तों ये लड़ा गया था सत्रह सौ चौंसठ में। प्लासी का लड़ा गया था सत्रह सौ सत्तावन में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट पांच नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी। टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी तो दोस्तों कब हुई थी? तो ये हुई थी सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के अंदर दोस्तों टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी और सत्रह सौ निन्यानवे में ही दोस्तों हवा महल का निर्माण हुआ था, ये भी आपको इसमें याद रखना है। नेक्स्ट आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है, विलय नीति का प्रतिपादक गवर्नर जनरल था। विलय नीति का प्रतिपादक गवर्नर जनरल था, तो वो कौन था? वो था दोस्तों इसमें लॉर्ड डलहौजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, विलय नीति का प्रतिपादक गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, कुशासन का आरोप लगाकर अठारह सौ छप्पन में कंपनी ने किस रियासत को अपने नियंत्रण में ले लिया? कुशासन का आरोप लगाकर अठारह सौ छप्पन में कंपनी ने किस रियासत को अपने नियंत्रण में ले लिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अवध को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर अवध। नेक्स्ट आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए मुगल बादशाह द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान तैनात किया गया। बताइए, मुगल बादशाह द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान तैनात किया गया, कब किया गया बताइए? तो ये किया गया दोस्तों कब? तो 12 अगस्त 1765 को, 12 अगस्त 1765 को मुगल बादशाह द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान तैनात किया था। तो इसका राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, होल्ट मैकेंजी द्वारा तैयार की गई राजस्व व्यवस्था थी। होल्ट मैकेंजी द्वारा तैयार की गई राजस्व व्यवस्था थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें बताइए कौन सा, तो इसका मित्रों सही उत्तर हो जाएगा वो है अपना इसमें महालवारी बंदोबस्त, महालवारी बंदोबस्त। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। दस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, स्थायी बंदोबस्त लागू होने से लागू होने के समय भारत का गवर्नर जनरल था। स्थायी बंदोबस्त लागू होने के समय भारत का गवर्नर जनरल था, तो भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था दोस्तों चार्ल्स कॉर्नवॉलिस, चार्ल्स कॉर्नवॉलिस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट ग्यारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, नील विद्रोह का सूत्रपात हुआ था, नील विद्रोह का सूत्रपात हुआ था, तो दोस्तों ये कब हुआ था? तो ये मार्च अठारह सौ उनसठ में हुआ था, मार्च अठारह सौ उनसठ में नील विद्रोह का सूत्रपात हुआ था। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बारह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था? बताइए किसने बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किया था? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था बक्सर का युद्ध है वो कब हुआ था, तो दोस्तों ये सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। और तारीख पूछ ले तो दोस्तों चौबीस अक्टूबर, ठीक है, चौबीस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को अंग्रेजों और मीर कासिम और अवध के नवाब सिराजुद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच में दोस्तों ये युद्ध हुआ था, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें मेजर मुनरो, मेजर मुनरो था अंग्रेजों की तरफ से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, मीर कासिम और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच युद्ध का प्रमुख कारण क्या था?
दोस्तों मीर कासिम और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच युद्ध का प्रमुख कारण क्या था? तो दोस्तों बताइए क्या कारण था? तो वो है राजस्व वसूली के विषय में उनका विवाद, राजस्व वसूली के विषय में उनका विवाद। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। 1717 में यह युद्ध हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, पलासी के युद्ध में पराजित होने वाला बंगाल का नवाब कौन था? तो दोस्तों पलासी का युद्ध कब हुआ था? अभी मैंने आपको बताया था सत्रह सौ सत्तावन में। अगर तारीख पूछ ले तो दोस्तों तेईस जून, ठीक है, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को दोस्तों अंग्रेजी सेना और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला की सेनाओं के मध्य दोस्तों यह युद्ध हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर सिराजुद्दौला, ठीक है, ये बंगाल का नवाब था। नेक्स्ट आगे देखिए, अलीनगर की संधि पर कब हस्ताक्षर हुआ? अलीनगर की संधि पर कब हस्ताक्षर हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को, फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को अलीनगर की संधि पर हस्ताक्षर हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। अलीनगर की संधि है ये नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और लॉर्ड क्लाइव के बीच में यह संधि हुई थी। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें सोलह नंबर का प्रश्न है, किसके काल में ब्लैक होल की घटना हुई थी? किसके काल में ब्लैक होल की घटना हुई थी? तो दोस्तों ब्लैक होल यानी कि काल कोठरी, यानी कि प्रसिद्ध काल कोठरी की घटना है वो बीस जून सत्रह सौ छप्पन को कलकत्ता में घटित हुई थी, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। अठारह फुट दस इंच चौड़े कमरे में एक सौ छियालीस अंग्रेजी बंदियों को दोस्तों रात्रि में बंद कर दिया गया था और दूसरे दिन केवल उसमें से तेईस ही जीवित बचे थे, बाकी सारे के सारे मर गए थे, यानी कि एक सौ तेईस है वो मर गए थे और तेईस है वो जिंदा बच गए थे, ठीक है। तो ये ब्लैक होल की घटना है ये दोस्तों सिराजुद्दौला के समय की है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सत्रह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए नीचे दिए गए कूट से निम्नलिखित घटनाओं का सही कालानुक्रम निर्धारित कीजिए। तो सही कालानुक्रम अपने को इसमें क्या करना है, निर्धारित करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों पलासी का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन को। कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन को, ठीक है। वो और वांडीवास का युद्ध है ये कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों सत्रह सौ साठ को। कब हुआ था? सत्रह सौ साठ को, ठीक है। उसके बाद में देखिए दोस्तों यहाँ पे इलाहाबाद की संधि है ये कब हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों सत्रह सौ पैंसठ को, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को इलाहाबाद की संधि हुई थी। और बंगाल में द्वैध शासन की जो समाप्ति है वो दोस्तों कब हुई थी? तो दोस्तों ये हुई थी सत्रह सौ बहत्तर में। कब हुई थी? सत्रह सौ बहत्तर में। तो दोस्तों यहाँ पे अपने को काल क्रमानुसार इनको व्यवस्थित जताना था, तो सबसे पहले तो आ जाएगा इस पे पलासी का युद्ध, फिर आ जाएगा इसमें वांडीवास का युद्ध, फिर आ जाएगा इलाहाबाद की संधि और फिर सबके लास्ट में बंगाल में द्वैध शासन की समाप्ति। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, यानी कि अपना तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट आगे देखिए, कौन अवध का नवाब अपने दरबार में ब्रिटिश राजदूत रखने को राजी हो गया? बताइए, कौन अवध का नवाब अपने ब्रिटिश दरबार में, यानी कि अपने, सॉरी यहाँ पे देखिए, कौन अवध का नवाब अपने दरबार में ब्रिटिश राजदूत रखने को राजी हो गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो कौन था? वो था दोस्तों शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला, ठीक है। तो अपना इसमें 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, शुजाउद्दौला, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। ये अवध का नवाब था, 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 19 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से किसने टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टम की संधि संपादित की थी? बताइए, निम्न में से किसने टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टनम की यानी कि रंगपट्टम की संधि संपादित की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कॉर्नवालिस ने, ठीक है, कॉर्नवालिस ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो अपना इसमें 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये संधि कब हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों सत्रह सौ बानवे में। तो अपना इसमें 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 20 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन के अंतर्गत आया? बताइए, यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रशासन के अंतर्गत आया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें मालाबार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है, मालाबार। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें 21 नंबर का प्रश्न है, यूरोपीय नमूने पर सैनिक प्रशिक्षण का सूत्रपात करने वाला प्रथम देशी राज्य था। यूरोपीय नमूने पर सैनिक प्रशिक्षण का सूत्रपात करने वाला प्रथम देशी राज्य था। तो प्रथम देशी राज्य कौन सा था? तो दोस्तों वो था इसमें कौन? तो वो था मैसूर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें 2 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। प्रथम देशी राज्य कौन सा था? मैसूर था वो, ठीक है। आगे देखिए इसमें 22 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने अमृतसर की नींव डाली? अमृतसर की नींव है वो किसने डाली? तो दोस्तों ये डाली थी गुरु रामदास ने। गुरु रामदास ने अमृतसर की नींव है ये डाली थी, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। अकबर ने इन्हें 500 बीघा है वो जमीन प्रदान की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु रामदास, 2 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें 23 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु द्वारा गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया गया? बताइए, निम्नलिखित में से कौन से सिख गुरु द्वारा गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गुरु अंगद के द्वारा। 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा गुरु अंगद के द्वारा, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए मित्रों इसमें देखिए इसमें 24 नंबर का प्रश्न है, चौथ क्या था? तो दोस्तों चौथ क्या था? तो ये क्या था? तो ये एक प्रकार का कर था। क्या था? कर था। शिवाजी द्वारा पड़ोसी राज्यों से लिया जाने वाला एक बटा चार राजस्व था ये चौथ। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा 3 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखिए 25 नंबर का प्रश्न है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का सेनापति कौन था? पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का सेनापति कौन था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सदाशिव राव भाऊ। सदाशिव राव भाऊ। तो अपना इसमें राइट आंसर 4 नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। पानीपत का जो तृतीय युद्ध है ये 14 जनवरी 1761 को मराठों और अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली के मध्य यह युद्ध हुआ था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें मराठे है वो क्या हुए थे? पराजित हो गए थे। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 4 नंबर का ऑप्शन सही उत्तर है सदाशिव राव भाऊ। ठीक है, 4 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें 26 नंबर प्रश्न है, तृतीय मराठा युद्ध प्रारंभ होने से ठीक पहले मराठा मंडल के निम्न सदस्यों में से कौन छोड़कर अंग्रेजों से मिल गया था? बताइए। तृतीय मराठा युद्ध प्रारंभ होने से ठीक पहले मराठा मंडल के निम्न सदस्यों में से कौन उसे छोड़कर अंग्रेजों से मिल गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें सिंधिया। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? 3 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सिंधिया। ठीक है, यहाँ पे देखिए तो तृतीय ओंगल मराठा युद्ध हुआ था, ये कब हुआ था? तो ये 1816 से 1818 तक यह युद्ध हुआ था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंधिया, 3 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 27 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, ब्रिटिश रेसिडेंट्स का मतलब क्या है? ब्रिटिश रेसिडेंट्स का मतलब क्या है बताइए। 2018 के अंदर ये प्रश्न पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ईस्ट इंडिया कंपनी अधिकारी या भारत के राज्यों के राजनीतिक एजेंट। ये दोस्तों ब्रिटिश रेसिडेंस इसका तात्पर्य है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है 28 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज के सूबेदार ने रोहिला सिपाहियों की फौज बनाई थी। तो दोस्तों किसने बनाई थी ये रोहिला सिपाहियों की फौज? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बख्त खान ने। तो अपना इसमें 1 नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बख्त खान ने ये बनाई थी, 1 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी तथा ईस्ट इंडिया कंपनी तथा बंगाल के नवाबों, सॉरी यहाँ पे देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी तथा नवाबों एवं मुगल साम्राज्य की संयुक्त सेनाओं के बीच 1764 में कौन सी लड़ाई लड़ी गई थी? तो दोस्तों अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था 1764 में कौन सी लड़ाई हुई थी, तो वो थी दोस्तों बक्सर की लड़ाई। ठीक है, कौन सी थी दोस्तों? बक्सर की लड़ाई थी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है अपना इसमें कौन सा, बक्सर का, बक्सर की लड़ाई है वो कब हुई थी? मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था 22 अक्टूबर 1764 को, ठीक है। इसमें अवध के नवाब सिराजुद्दौला, ठीक है, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय और मीर कासिम थे। ये तो एक तरफ थे और दूसरी तरफ अंग्रेज थे, और अंग्रेजों का नेतृत्व कर रहा था मेजर मुनरो, ठीक है। तो ये बक्सर की लड़ाई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेजी गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया? बताइए, ईस्ट इंडिया कंपनी के किस, किस अंग्रेजी गवर्नर को अंग्रेजों सॉरी किस अंग्रेजी गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत के, भारत से निष्कासित किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें बताइए किसे निष्कासित किया था औरंगजेब के द्वारा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें बताइए, तो वो है sir John Childs, sir John Child. तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इकतीस नंबर का प्रश्न है, इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है। इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता मानी जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बक्सर का युद्ध। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें बत्तीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ किया? बताइए, निम्न में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें किसने, तो ये पलासी के युद्ध में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पलासी का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों ये सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। तो इसका, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट तैंतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? निम्न में से किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मीर कासिम ने, ठीक है, मीर कासिम ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए, सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित किया था, वो सबसे अधिक निर्णायक युद्ध कौन सा था वो वो अपने को बताना है। तो वो था दोस्तों बक्सर का युद्ध। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कब हुआ था? सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में यह युद्ध हुआ था। नेक्स्ट आगे देखिए, इसमें बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था बक्सर का जो युद्ध है वो किस किस के मध्य हुआ था। तो दोस्तों अंग्रेजों और अवध के नवाब अंग्रेजों और अवध के नवाब कौन थे बताइए? तो नवाब थे शुजाउद्दौला, ठीक है। मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, ये तो एक तरफ थे, दूसरी तरफ अंग्रेज थे और अंग्रेज को अंग्रेजों का नेतृत्व है मेजर मुनरो कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे शाह आलम द्वितीय इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, किसने प्रतिपादित किया बताइए? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने। तो अपना इसमें 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने अपनी पुस्तक है poverty and un British rule in India के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, किसके शासनकाल में ब्लैक होल की दुर्घटना घटित हुई? उन्नीस सौ सत्तानवे में यह प्रश्न पूछा जा चुका है मध्य प्रदेश के द्वारा। तो मित्रों ये जो घटना है ये हुई थी बंगाल के नवाब थे सिराज, सिराजुद्दौला, ठीक है, उनके समय की ये घटना है। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें 3 नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट, कर्नाटक युद्ध किन किन के मध्य लड़ा गया? कर्नाटक का युद्ध है वो किन किन के मध्य लड़ा गया? तो दोस्तों ये लड़ा गया अंग्रेज व फ्रांसीसी के मध्य यह युद्ध है वो लड़ा गया था। 1 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ, बताइए ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ तो दोस्तों ये किसके समय हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों किसके समय? तो ये हुआ था डलहौजी के समय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, इसमें 40 नंबर का प्रश्न है, उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धारीशाही हो गए थे, उस समय जब नेपोलियन की शक्ति के सामने यूरोप में साम्राज्य धाराशायी हो गए थे, नीचे लिखे गवर्नर जनरलों में से किस एक ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराई थी? तो बताइए किस एक ने भारत में ब्रिटिश पताका फहराई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें 4 नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये सारे के सारे दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं। आज का अपना इसमें टॉपिक था दोस्तों भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति, ठीक है। ये जो टॉपिक है ये बहुत ही शानदार टॉपिक है रीट भर्ती परीक्षा के लिए और भी अन्य कई परीक्षाओं के लिए ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो मित्रों यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए इसमें भारत में अंग्रेजों की सर्वश्रेष्ठता किस युद्ध से स्थापित हो गई थी? तो कौन से युद्ध से स्थापित हो गई थी? तो वो था दोस्तों इसमें सर्वश्रेष्ठता, तो वो हुई थी दोस्तों पलासी के युद्ध से, पलासी के युद्ध से। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। और एक प्रश्न और भी पहले आया था, वो मध्य प्रदेश पीएससी में पूछा गया था कि निम्न में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ किया। तो ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ है वो दोस्तों पलासी का युद्ध ने किया था, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और प्रभुत्व संस्थापित किया था, ये किया था दोस्तों बक्सर के युद्ध में, ठीक है। और सर्वश्रेष्ठता, सर्वश्रेष्ठता ये पलासी के युद्ध में। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर पलासी के युद्ध में। आगे देखिए, पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था, बताइए। पलासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मीर जाफर ने। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा मीर जाफर ने। आगे देखिए, बंगाल का पहला विभाजन वर्ष में हुआ था। तो दोस्तों बंगाल का पहला विभाजन है ये कौन से वर्ष में हुआ था, बताइए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 1905 में बंगाल का पहला विभाजन हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें चार नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मित्रों वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जिस किसी ने भी Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जरूर करें। आगे देखिए मित्रों, इसमें निम्न का सही क्रम बनाइए, निम्न का सही क्रम अपने को इसमें क्या करना है, बनाना है। यहां पर देखिए दोस्तों, रेगुलेटिंग एक्ट कब हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था सत्रह सौ तिहत्तर में, सत्रह सौ तिहत्तर में। उसके बाद में देखिए सूरत की फूट, सूरत की फूट हुई थी दोस्तों ये उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ सात के अधिवेशन में। यहाँ पे देखिए बंगाल का विभाजन, बंगाल का विभाजन है ये दोस्तों कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। और दोस्तों मुस्लिम लीग की जो स्थापना है ये उन्नीस सौ छह में हुई थी। तो यहाँ पे सही क्रम अपने को बताना है, तो सबसे पहले आ जाएगा इसमें रेगुलेटिंग एक्ट, उसके बाद में आ जाएगा दोस्तों बंगाल का विभाजन, फिर मुस्लिम लीग की स्थापना और फिर सूरत की फूट। तो यानी कि एक तीन चार दो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पैंतालीस नंबर का प्रश्न है, बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ? बंगाल का एकीकरण किस सन में संपन्न हुआ? तो दोस्तों ये हुआ था उन्नीस सौ बारह के अंदर बंगाल का एकीकरण है वो संपन्न हुआ था। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए, ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा अठारह सौ पचास में संबलपुर को साम्राज्य में मिला लेने का कारण या आधार क्या था, बताइए। सीडीएस दो हज़ार आठ के अंदर ये प्रश्न पूछा जा चुका है।
ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा 1805 में संबलपुर को साम्राज्य में मिला लेने का कारण या आधार क्या था? तो दोस्तों क्या था? तो वो था दोस्तों इसके शासक की किसी उत्तराधिकारी के बिना मृत्यु होने के कारण दोस्तों इसको आ, मिला लिया था ब्रिटिश साम्राज्य में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सैंतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, शब्द इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग किया जाता था। बताइए, शब्द है इंपीरियल प्रेफरेंस का प्रयोग है वो किया जाता था, तो किसके लिए किया जाता था? तो ये किया जाता था दोस्तों बताइए किसके लिए? तो ये किया जाता था भारतीय रियासतों के राजाओं पर ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंटों को दी जा रही तहरीज के लिए यह शब्द प्रयोग किया जाता था इंपीरियल प्रेफरेंस का। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें अड़तालीस नंबर का प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है। इसमें देखिए आपको यंत्र तंत्र कुछ सॉरी यहाँ पे देखिए आपको यत्र तत्र कुछ अनोखे डेनमार्क वासी मिल जाएंगे, परंतु उसका कारण यह है कि डेनमार्क की चौकी हुआ करती थी यह अनूठा नगर, उसका दुर्ग और सुंदर गिरजाघर, नया जेरूसलम, सूनी सड़कें और उजड़ तटराग सब मिलकर अद्भुत रत्न बन जाते हैं। इस वो है दोस्तों तमिलनाडु का तट, यानी कि तमिलनाडु तट पर। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला शासक कौन था? सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो वो था दोस्तों हैदराबाद का निजाम। तो अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, यह आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए इसमें पचास नंबर का प्रश्न है, भारत का प्रथम वायसराय कौन था? भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो वो था दोस्तों वायसराय, तो वो था लॉर्ड कैनिंग। कौन था? लॉर्ड कैनिंग। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें इक्यावन नंबर का प्रश्न है, तीसरे ओंगल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की थी? बताइए। तीसरे ओंगल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सी संधि की थी? तो दोस्तों ये की थी इसमें श्री रंगपट्टनम की संधि, श्री रंगपट्टनम की संधि। तो अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। काफी बार परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है ये। ठीक है, नेक्स्ट आगे देखिए इसमें इसमें देखिए राज्य से या हड़प नीति या जब्ती सिद्धांत किसके द्वारा लागू की गई थी? तो ये किसके द्वारा लागू की गई थी? ये लागू की गई थी दोस्तों लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। नेक्स्ट आगे देखिए इसमें किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, किसने लिखा था ये? तो ये लिखा था गुरु गोविंद सिंह ने। तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह ने। आगे देखिए भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल था। भारत में डाक व्यवस्था था, डाक व्यवस्था किसने प्रारंभ की थी? तो ये की थी लॉर्ड डलहौजी ने। तो अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी ने। आगे देखिए किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी गुरु अर्जुन देव ने। तो अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा गुरु अर्जुन देव ने। नेक्स्ट, सिखों के सैन्य संप्रदाय खालसा पंथ का प्रवर्तन किसने किया? बताइए, सिखों के सैन्य संप्रदाय खालसा पंथ का प्रवर्तन किसने किया? तो दोस्तों ये किसने किया था? ये किया था गोविंद सिंह ने। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा गोविंद सिंह ने। नेक्स्ट, सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला किसके द्वारा पराजित किया गया? तो दोस्तों बताइए सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला किसके द्वारा पराजित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों क्लाइव के द्वारा। ठीक है, मुनरो भी थे इसमें, क्लाइव के द्वारा यह इनको पराजित किया गया है। यहाँ पे मुनरो का नाम नहीं है तो आपको क्लाइव करना है। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें निम्नलिखित में से किस किस ने लॉर्ड वेल्सली के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए? वेवेजली भी बोल सकते हैं आप। ठीक है, तो दोस्तों बताइए किस किस ने लॉर्ड वेल्सली के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए? तो दोस्तों किस किस ने किए? तो एक तो हैदराबाद हैदराबाद के निजाम ने, अवध के नवाब ने और मैसूर के राजा ने, इन तीनों ने किया था दोस्तों, और बंगाल के नवाब ने नहीं किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चार नंबर का ऑप्शन एक दो तीन। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें अच्छा प्रश्न है, निम्नलिखित में से सिख गुरुओं का सही कालक्रम बना बताइए। सिख गुरुओं का सही कालक्रम अपने को इसमें क्या करना है, बताना है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ डायरेक्ट, अमरदास, रामदास, अर्जुनदास, तेग बहादुर जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें देखिए सुगौली की संधि 1816 ईस्वी में किन के बीच संपन्न हुई थी? बताइए, सुगौली की संधि 1816 में किन के बीच संपन्न हुई थी? तो दोस्तों ये किसके बीच संपन्न हुई थी बताइए?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के मध्य यह संधि है वो हुई थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के मध्य। आगे देखिए, टीपू सुल्तान की मृत्यु 1799 में कहाँ पर हुई थी? तो दोस्तों कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों श्रीरंगपट्टनम में। श्रीरंगपट्टनम में टीपू सुल्तान की मृत्यु 1799 में हुई थी। नेक्स्ट आगे देखिए, हड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में किए गए थे? हड़प नीति के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में किए गए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें झांसी, नागपुर, सतारा। झांसी, नागपुर, सतारा, दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तिरसठ नंबर का प्रश्न है, देखिए वाडियोर के शासक थे, बताइए वाडियोर के शासक थे तो कौन थे वाडियोर के शासक? तो दोस्तों वो थे, यानी कि वाडियोर है वो किस रियासत के शासक थे? तो ये मैसूर रियासत के शासक थे। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, टीपू सुल्तान की राजधानी थी। तो दोस्तों टीपू सुल्तान की राजधानी है वो कौन सी थी? तो वो थी दोस्तों श्रीरंगपट्टनम। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा श्रीरंगपट्टनम। आगे देखिए, क्लाइव को बंगाल का गवर्नर बनाया गया। क्लाइव को बंगाल का गवर्नर बनाया गया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में। सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में क्लाइव को बंगाल का गवर्नर है वो बनाया गया। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, भारत का तीन नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किसने किया था? अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध है वो किसने किया था? तो वो किया था दोस्तों मराठों ने। किसने किया था? मराठों ने किया था अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध। ठीक है, आगे देखिए इसमें ब्रिटिश सरकार भारतीयों को आधुनिक शिक्षा देना चाहती थी, इसमें उनका उद्देश्य क्या था? बताइए। ब्रिटिश सरकार भारतीयों को आधुनिक शिक्षा देना चाहती थी, इसमें उनका उद्देश्य क्या था? तो दोस्तों इसमें उनका उद्देश्य क्या था? तो वो है भारत में अपनी राजनीतिक सत्ता की नींव सुदृढ़ करना। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सती प्रथा का अंत करने तथा ठगी को समाप्त करने का श्रेय किसको जाता है? सती प्रथा का अंत करने तथा ठगी को समाप्त करने का श्रेय किसको जाता है? तो दोस्तों ये जाता है किसको? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक को। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक को। आगे देखिए, निम्नलिखित में से अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? निम्नलिखित में से अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन? तो वो है सादत खां बुरहान उल मुल्क। तो इसका राइट आंसर दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट 71 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, निम्नलिखित में से किसने मीर कासिम तथा सिराजुद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी पर युद्ध घोषित किया और बाद में बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुए?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें शाह आलम द्वितीय। कौन सा है इसमें? शाह आलम द्वितीय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व में रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी निम्न में से कौन था? बताइए। ईस्ट इंडिया कंपनी इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा हेस्टिंग्स। आगे देखिए, नवाब सिराजुद्दौला एवं ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच संघर्ष का प्रमुख कारण क्या था? तो संघर्ष का प्रमुख कारण है वो क्या था? वो था दोस्तों अंग्रेजों ने व्यापार छूटों का उपयोग किया। तो अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें प्रकोष्ठ नीति से संबंधित है, बताइए प्रकोष्ठ नीति किससे संबंधित है, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रकोष्ठ नीति है ये दोस्तों, इसको अपन सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये है वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित, तो अपने इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इलाहाबाद की संधि 1765 के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? इलाहाबाद की संधि 1765 के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? तो दोस्तों ये बनाया था किस, किसे बनाया था? तो ये बनाया था मोहम्मद रजा खान, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद रजा खान। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? निम्नलिखित में से किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें मोहम्मद रजा। बताइए किसे नियुक्त किया था? निम्नलिखित में से किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? तो दोस्तों ये किया था राजा सिताब राय को, ठीक है, राजा सिताब राय को। तो इसका राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। तो दोस्तों ये किससे प्राप्त किया था बताइए? तो ये प्राप्त किया था दोस्तों शाह शुजा से। तो अपना इसमें राइट आंसर एक क्या होगा? यहाँ पे देखिए लॉर्ड हेस्टिंग्स द्वितीय ओंगल मराठा युद्ध, ये अपना इसमें गलत दे रखा है। बाकी इसमें लॉर्ड वेवेजली सहायक संधि प्रणाली, लॉर्ड कॉर्नवालिस स्थायी बंदोबस्त, लॉर्ड बेंटिंक, ठीक है, ये अठारह सौ उनतीस का सत्रहवां रेगुलेशन, ठीक है। तो अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यूपी पीएससी 2003 में ये प्रश्न पूछा जा चुका है। आगे देखिए, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? बताइए, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? तो वो की थी दोस्तों गुरु अर्जुन देव ने। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ये सिखों के पांचवें गुरु थे। नेक्स्ट, सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजी के भारत में प्रभुत्व को संस्थापित कर दिया था, तो दोस्तों वो था बक्सर का युद्ध। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें दो नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, बक्सर का युद्ध। आगे देखिए, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था। तो दोस्तों किसने सुनाया था? तो ये सुनाया था दोस्तों लॉर्ड केनिंग ने। तो अपना इसमें दो नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, लॉर्ड केनिंग ने। आगे देखिए, रणजीत सिंह किस मिसल से की संबंधित थे? बताइए, रणजीत सिंह है ये किस मिसल से संबंधित थे? तो दोस्तों ये किससे संबंधित थे? तो ये संबंधित थे दोस्तों किससे? तो ये संबंधित थे दोस्तों सुकरचकिया से। तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर विलियम बेंटिक ने। तो अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। आगे देखिए, किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? तो वो थे दोस्तों मीर कासिम। चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, मीर कासिम। आगे देखिए, बक्सर का युद्ध दोस्तों सत्रह सौ चौंसठ के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो दोस्तों दिल्ली का शासक कौन था? तो वो था दोस्तों शाह आलम द्वितीय। ये तो सभी को पता होगा, शाह आलम द्वितीय। तो इसमें चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व प्रभुत्व का प्रारंभ किया? तो ब्रिटिश प्रभुत्व यानी कि प्रभुत्व का जो प्रारंभ है वो पलासी के युद्ध में हुआ था। तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें डिंडीगुल नाम है, तो दोस्तों ये डिंडीगुल नाम है तो ये किसका नाम है? तो दोस्तों तमिलनाडु के एक नगर का नाम है ये डिंडीगुल। दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है वो सही सुमेलित है, वो अपने को इसमें बताना है। सिर्फ और सिर्फ इसमें एक ही, सॉरी दो सौ सही सुमेलित हैं। एक तो है दोस्तों इसमें अठारह सौ चौबीस से छब्बीस में प्रथम ओंगल बर्मा युद्ध, दूसरा है दोस्तों इसमें सत्रह सौ नब्बे से बानवे तृतीय मसूर युद्ध। ठीक है, तो अपना इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा दो और तीन इसमें सही है, बाकी और इसमें गलत हो जाएंगे। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है कूटबा समय अपने को बताना था, तो चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिख गुरुओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर अपने को विचार करना है कि कौन सा कथन है वो इसमें सत्य है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसमें पहला गलत हो जाएगा। दूसरा देखिए, गुरु अर्जुन देव सिखों के गुरु रामदास के पश्चात बने थे, बिल्कुल सही है। दूसरा है इसमें, और तीसरा देखिए, गुरु अंगद यानी कि अंगदेव ने सिखों को उन आगे देखिए, निम्नलिखित भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे? निम्नलिखित भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना टीपू सुल्तान। कौन था? टीपू सुल्तान। तो अपना इसमें 4 नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मित्रों, ये मैंने आज आपको जो टॉपिक करवाया है ये रीट भर्ती परीक्षा के अंदर सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है, जो बहुत कम लोग हैं वो इसको पढ़ाते हैं और पढ़ते हैं, और इसमें से दोस्तों 3 या 4 प्रश्न हैं वो जरूर पूछे जाते हैं। भारतीय राज्यों के प्रति ब्रिटिश नीति, ये सिलेबस में दे रखा है ये टॉपिक, तो आप सिलेबस एक बार जरूर चेक कीजिएगा अगर आपको विश्वास नहीं हो तो। और मित्रों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।